आज हम बात करेंगे आर्ट की दोस्तों आर्ट का बेसिकरी मतलब होता है कला हिंदी में इसका आप कला कहते हैं इंग्लीश में आप इसको आर्ट कहते हैं जब दूरु तुम आप इसको कोई फनकारी कहते हैं जो वर्ड आर्ट है ये एक कमेंडेटरी वर्ड है यानि यह बहुत सारी मीनिंग को अपने अंदर कवर कर लेता है जैसे कि आप मौर्ति कला को कह सकते हैं या कोई लिखने की कला हो सकती है किसी के अंदर बोलने की कला हो सकती है कोई भी डांस करने की कला तो आर्ट क्या है? कवरिंग अ मल्टिट्यूड मीनिंग तो आप उसको लव लिरिक नहीं कह सकते हैं या आप उसको ड्राजिक ड्रामा नहीं कह सकते हैं या एक डांस करने वाले को आप एक अच्छा सिंगर नहीं कह सकते हैं करने वाले अलग होते हैं नाशने वाले अलग होते हैं अच्छे स्पीकर अलग होते हैं तो यही कह रहे हैं के आर्ट बहुत सारे मीनिंग को कवर और कर लेती हैं लेकिन आप एक कल जोस्थेolution के उपर आप्लाइ नहीं इन्होंने एग्जांपल दया है कि कोमिक ड्रामा को लव-लिरिक नहीं कह सकते यह बात इसी थरह है कि डान्स करने वाले को आप सिंगर नहीं कह सकते और सिंगर को डानसर नहीं कह सकते यही मतलब है definition देख लिएते हैं कह रहे हैं कि basically art को कैसे पेचाने कि क्या इसकी characteristic है तो कहते हैं obvious aesthetic element कि जहां कहीं भी आपको एक aesthetic element दिखाई देगा, aesthetic सौंदर रिये, कि अगर कोई बहुत अच्छा बोल रहा है तो समझो उसके अंदर बोलने की कला है, कोई अगर आपको art दियान कैसे रखना है आपको दियान रखना है aesthetic element जो अच्छा बोल लेता है उसके अंदर बोलने की कला अच्छा गा लेता है, उसके अंदर गाने की कला, अच्छा डांस करता है तो उसके अंदर एक dancer की कला तो ये सब चीजे है, तो art अब अब लव लिरिक नहीं कह सकते